हेलो दोस्त, रेलवे में Eco-friendly_Container, कई बार आपने देखा होगा कि रेलवे के कोचों में Eco-friendly या Bamboo flooring Container लिखा हुआ रहता है। तो बांस से बना फ्लोर का क्या लाभ है, ये टेक्नोलॉजी का वीडियो है जिसमें आप देख सकते हैं, थोड़ी सी इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो Bamboo flooring आज के ही हॉट टॉपिक है। अगर आप रेलवे के किनारे जाते हैं तो आजकल कई कई कंपनियों का Eco-friendly_Container होता है, जिसमें आप अलग-अलग सामानों को अपनी रख के एक स्थान से दूसरे स्थान पे रेलवे के द्वारा ट्रांसपोर्ट करा सकते हैं। क्योंकि ये Container होता है, Container किसी थर्ड पार्टी का भी हो सकता है और एनी अदर इंडिविजुअल का भी हो सकता है, जो रेलवे एक स्थान से दूसरे स्थान तक ट्रैवल कराती है। इसका बेनिफिट क्या है, तो बहुत लोगों का समझने में आता होगा कि Eco-friendly से क्या मतलब है। जब Container ऐसा है तो रेलवे जितनी अच्छा से चलती है उसी पे उनका प्रदूषण वगैरह जो भी होगा उससे होगा। Eco-friendly से क्या रिलेशन है। Eco-friendly एक Container है जिसमें हम Bamboo flooring की बात करेंगे, यानी बांस की फ्लोर की बात करेंगे। तो देखिए, इसमें समझने के लिए आप थोड़ी सी तीन अलग-अलग टॉपिक के बेनिफिट को मैं लेके आया हूँ। तो यहाँ बेनिफिट नंबर अगर एक से अगर बात करेंगे तो ये रिन्यूएबल मटेरियल है जो Bamboo है। अब जानते हैं भारत के कई सारे स्टेटों में जो आपका सिक्किम अरुणाचल प्रदेश वाला एरिया है वहाँ पे बांस का बहुत ज़्यादा प्रयोग होता है। लेकिन इसको ध्यान देने वाली बात है, बांस Eco-friendly मटेरियल कैसे है, इसका डिग्रेशन होता है तो बहुत ज़्यादा आपकी Environment को नुकसान नहीं पहुंचता, पहला कंडीशन। दूसरा, ये फो-, फोर एक्स, आप जानते ही हैं फोर एक्स क्या होगा, चार गुना फास्टर ग्रोथ करता है। अगर एक आप साल का पेड़ लगाते हैं, टिक का लगाते हैं या और कोई फ्लावर लगाएंगे, उससे चार गुना, यानी कह सकते हैं एक बांस को तैयार होने में करीब करीब तीन से चार साल का समय लगता है। जबकि अगले दूसरी flooring की लकड़ी अगर आप बनाएंगे तो उसमें दस से पंद्रह या बीस साल भी लग सकते हैं। यानी तीन से चार साल में बांस की ज़्यादा उत्पादन भी किया जा सकता है, जिससे कह सकते हैं कि ये आपकी flooring है वो सस्टेनेबल flooring होगी। आपकी बांस जितना तैयार करते रहेंगे उतनी आपकी Eco-friendly_Container तैयार होते रहेगा। दूसरी कंडीशन की बात करेंगे तो बायोडिग्रेडेबल होता है, यानी सस्टेनेबल flooring का ही दूसरा पार्ट है कि ये आपकी आराम से डिग्रेडेबल हो जाता है और साथ में इसकी high rigidity and thus easy to maintain. इस flooring में अगर मेंटेन करना है तो बहुत आराम से शेप दे सकते हैं Bamboo को, जो सुंदर भी और टिकाऊ भी और अच्छा लगती है। उसके अलावा अगर पहले पॉइंट पे देखेंगे तो इसका कॉस्ट इफेक्टिव बहुत है। आज के डेट में हर चीज़ को, हर आदमी को सस्ता सामान चाहिए, सस्ता धुलाई चाहिए और सस्ती वस्तु का ट्रांसफ़र हो जाए। उसमें इसको अगर Container बनाना है उसमें क्या होगा, इसमें बहुत कम प्राइस लग जाएगी क्योंकि बांस सस्ता होता है, चार पाँच साल में तैयार हो जाता है। उसके बाद long term cost saving due to both paint और flooring building highly resistance to corrosion. जो आप लकड़ी का बनाएंगे बेस, उसमें पेंट की भी ज़रूरत पड़ती है और बहुत सारी उसको कॉस्ट होता है, साथ में क्रोजन होने का भी चांस रहता है। लेकिन अगर Bamboo का बनाते हैं तो इसमें Bamboo में आप जानते ही है जंग नहीं लगता है और इसमें क्रोजन नहीं होता है और इसमें से कह सकते हैं कि अलग-अलग टाइप के इफेक्ट नहीं होता है, जिससे आप अच्छी या सुंदर कह सकते हैं या कह सकते हैं टिकाऊ चीज़ को भी रख सकते हैं, जिससे किसी भी चीज़ें से प्रॉब्लम होती हो, ख़राब होने का डर रहता हो। जैसे अगर जैसा कि बात Railway ने बात किया था किसान टाइप के रेल, उसमें अगर कोई मिल्क जाती है, कोई अलग-अलग चीज़ जाती है, तो उसमें आपको क्रोजन वाला पार्ट अगर ओपन में रखने वाले वस्तु है, जैसे किसान का, जैसे टमाटर में अगर एग्जांपल ले सकते हैं, ये सबका नुकसान नहीं होगा। अगले टर्म में बात करते हैं तो एक और बेनिफिट है, उसको बोलते हैं बेनिफिट नंबर थ्री, जो आज के दिन में है environment, low carbon footprint, reduction of VOC, validation of carbon dioxide. आप जानते हैं सी ओ टू एमिशन बहुत बड़ी आजकल इशू है। अगर बांस यूज करते हैं तो तीन से चार साल में ये तैयार हो जाता है, जिसके कारण से आपकी इसकी लाइफ कह सकते हैं कि कम समय में ज़्यादा आपकी मटेरियल उपलब्ध करा सकता है। और साथ में इसमें से निकलने वाली Zink बिल्कुल जीरो होता है, यानी Zink फ्री आपकी flooring प्रोवाइड कराएगा। तो Railway का ये पैटर्न है और कई बड़ी बड़ी कंपनियां जैसे C M A, C A G M की बात कर रहे हैं तो ये Eco-friendly_Container आजकल बना रहा है, जो आज के डेट में कह सकते हैं कि बहुत बढ़िया टेक्नोलॉजी से यूज करके Railway इसको उपयोग कर रही है, जो आज के लिए बेनिफिट है। थैंक यू, धन्यवाद।